नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हमने 200 तक क्वेश्चन पढ़ लिए हैं दो वीडियो में। यह है पार्ट थ्री, इसमें 201 से लेकर 300 तक सुपरफास्ट 100 क्वेश्चन रहेंगे। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। ये सीरीज आपकी चलती रहेगी, चलती रहेगी निरंतर। यदि आप लोग सपोर्ट करेंगे, ऐसे ही सुपरफास्ट क्वेश्चन पढ़ने हैं तो हमें कमेंट करके जरूर बताइए। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जीके पढ़ना है जरूर जुड़ जाना भैया, जीके के लिए स्पेशल। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। शुंग वंश की स्थापना की थी तो पुष्यमित्र शुंग ने। सूफी संप्रदाय किस धर्म में विकसित हुआ था? तो मुस्लिम धर्म में विकसित हुआ था। निशात बाग किसके, किसने बनवाया था? तो जहांगीर ने बनवाया था निशात बाग। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो नाथुला दर्रा स्थित है आपका सिक्किम में। मुद्रास्फीति सबसे अधिक किसके लिए लाभदायी होती है? तो देनदार के लिए। भारत में ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत है तो जल विद्युत ऊर्जा। ओणम उत्सव मनाया जाता है तो ओणम केरल का प्रमुख उत्सव है। My frozen turbulence in Kashmir के लेखक कौन है? तो जगमोहन जी। आगा खां कप किस खेल से संबंधित है? तो आगा खां हॉकी से संबंधित है। अंजू बॉबी जॉर्ज का संबंध किससे है? तो लंबी कूद से है। बिस्मिल्लाह खां का संबंध किससे है? तो ये एक शहनाई वादक है, बहुत फेमस। नोबेल शांति पुरस्कार किस शहर में प्रदान किया जाता है? तो स्टॉकहोम में प्रदान किया जाता है। रेगिस्तानों में मृग तृष्णा उत्पन्न होने का क्या कारण है? तो प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। खासी एक जनजाति है, यह भारत के किस राज्य में अधिकतम पाई जाती है? तो मेघालय में। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय कहां पर है? तो श्रीहरिकोटा में स्थित है। भारत के किस राज्य में सर्वाधिक समाचार पत्र के कागज का उत्पादन होता है? तो मध्य प्रदेश में होता है। अर्धरात्रि के सूर्य की भूमि है तो कौन सा देश कहलाता है? नॉर्वे को कहा जाता है। अबू बक्र किस वंश का शासक था? तो ये तुगलक वंश का शासक था। तारपीन का तेल किससे प्राप्त होता है? तो ये चीड़ के वृक्ष से प्राप्त होता है तारपीन का तेल। विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? तो आर्कटिक महासागर है। मानव शरीर में कुल कितनी जोड़ी पसलियां होती हैं? तो बारह जोड़ियां पसलियां होती हैं। भारत में आलू अनुसंधान केंद्र कहां पर है? तो शिमला में है आलू अनुसंधान केंद्र। थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? तो थॉमस कप आपका संबंधित है बैडमिंटन से। चोल प्रशासन काल में शिक्षा की प्रमुख भाषा कौन सी थी? तो संस्कृत और तमिल भाषा थी। राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा द्वारा कब अपनाया गया था? तो बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। अल्प जो है अस्पृश्यता उन्मूलन का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में दिया गया है? तो अनुच्छेद सत्रह में दिया गया है। राज्यसभा का एक सभापति और एक उपसभापति होगा, यह संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद उनासी में वर्णित है। आगरा शहर को अपनी राजधानी किसने बनाया था? तो सिकंदर लोधी ने बनाया था। नियाग्रा जलप्रपात किस देश में स्थित है? तो कनाडा में स्थित है। श्वेत श्वेत तिली, श्वेत लिली किस देश का राष्ट्रीय फूल है? तो सफेद लिली इटली का राष्ट्रीय प्रतीक है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार सर्वप्रथम किसे दिया गया था? तो देव, देविका रानी जी को। संघ शासित प्रदेशों के प्रशासन का प्रमुख कौन होता है? तो उपराज्यपाल होता है।
राजस्थान के भरतपुर वन्य जीव अभ्यारण्य में कौन सा वन्य जीव प्रमुखतः संरक्षित है? तो बाघ और चीता। हार्मोन क्या होते, होता है? तो हार्मोन प्रोटीन होता है। पोलियो बीमारी फैलने का कारण क्या है? तो वायरस या विषाणु। मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम कब लागू हुआ था? तो 1909 ईस्वी में। अठारह ईस्वी के विद्रोह में नेतृत्व करने वाले नायक कौन थे? तो बाबू कुंवर सिंह जी थे। अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो लुसाने में स्थित है। भारत सरकार के अधिनियम 1919 की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता किसकी शुरुआत मानी जाती है? तो द्विशासन की शुरुआत मानी जाती है। सर्वाधिक तंबाकू उत्पादन करने वाला भारत के दो राज्य कौन कौन से हैं? तो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु। दक्षिण भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो गोदावरी नदी है। किस खनिज के संदर्भ में भारत विश्व के लगभग एक चौथाई के निक्षेप के लिए जाना जाता है? तो लोह अयस्क में। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक किस किस शहर को जोड़ता है? तो दिल्ली को अमृतसर से जोड़ता है। काकरापारा परियोजना किस नदी से संबंधित है? तो ताप्ती नदी से संबंधित है। चंपारण सत्याग्रह के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन कौन शामिल थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद व अनुग्रह नारायण सिंह शामिल थे। बढ़ती मुद्रास्फीति को स्थायी रूप से रोकने के लिए किसका उपयोग किया जा सकता है? तो मुद्रा आपूर्ति में कमी का उपयोग किया जा सकता है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ में वर्ष 1930 किस घटना से संबंधित है? तो दांडी मार्च से संबंधित है। वर्ष 1907 के कांग्रेस अधिवेशन में नरमपंथियों और गरमपंथियों के बीच मुख्य विवाद किस पर था? तो स्वराज पर था। भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया? तो जेम्स हिक्की ने, जेम्स ऑगस्ट हिक्की। कौन सा घटक शरीर के ऊतकों की वृद्धि, विकास व सुधार के लिए महत्वपूर्ण है? तो प्रोटीन है। राष्ट्रकूटों को किसके द्वारा उखाड़ फेंका गया था? तो तेलप द्वितीय द्वारा। बीबी का मकबरा किसकी कब्र है? तो ये हमीदा बानो बेगम की कब्र है। किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? तो औरंगज़ेब के शासनकाल में। सम्राट अकबर द्वारा किसको जरी कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया था? तो यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है। सीरी कलम की उपाधि से अब्दुस समद को जो लिखा हुआ है उसको सीरी कलम की उपाधि से और जरी कलम की उपाधि से मोहम्मद हुसैन काश्मीरी को अलंकृत किया गया था। ओपेक का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? तो वियना में ओपेक का मुख्यालय अवस्थित है। प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो 4 दिसंबर को मनाया जाता है। स्थापना क्रम के अनुसार छत्तीसगढ़ भारत का कौन सा राज्य है? तो छब्बीसवां राज्य है। ईसाई सबसे अधिक भारत में किस राज्य में है? तो केरल राज्य में है क्रिश्चियन। अच्छा, कमेंट करके बताइए आप कि भारत का अट्ठाईसवां राज्य कौन सा बना था? भारत का अट्ठाईसवां राज्य, उनतीसवां राज्य कौन सा बना था? कमेंट करके बताइए। भारत का उनतीसवां राज्य कौन सा बना था? अभी अट्ठाईस राज्य हैं, मैं पूछ रहा हूँ उनतीसवां राज्य कौन बना था। देखते हैं कौन कौन बता पाता है। कुतुब मीनार का निर्माण कार्य किस शासक के द्वारा पूरा किया गया था? तो इल्तुतमिश ने पूरा करवाया था। तेरहवीं शताब्दी में सेना का सर्वोच्च अधिकारी होता था, तो खान सेना का सर्वोच्च अधिकारी होता था। कोयला किस चट्टान में पाया जाता है? तो कायांतरित चट्टान में कोयला पाया जाता है। पुनर्जागरण की अवधि में स्थापत्य कला की नई शैली का प्रथम विकास हुआ था, तो इटली में हुआ था। भारत में वह राज्य जहाँ केवल तीन से चार माह तक शुष्क मौसम रहता है, तो केरल में।
वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है, यह व्याख्या की गई थी तो स्वामी दयानंद द्वारा की गई थी। Netaji Subhash Chandra Bose institute of sports कहाँ है? तो ये कलकत्ता में है। बाल्टिक समुद्र को समुद्री, उत्तरी समुद्र से मिलाने वाली नहर कौन सी है? तो कील नहर है। सोम पेंस कहाँ के आदिवासी हैं? तो सोम पेंस लक्षद्वीप के आदिवासी है। पुष्टि मार्ग के दर्शक दर्शन की स्थापना किसने की थी? तो वल्लभाचार्य जी द्वारा की गई थी। पंजाब के हिंदू शासी राजवंश को किसने स्थापित किया था? तो महिपाल ने स्थापित किया था। दिल्ली की सल्तनत को मुख्य बाहरी खतरा था तो हूणों से मुख्य बाहरी खतरा था। मगध में शाही मौर्य के ठीक बाद उत्तराधिकारी कौन थे? तो शुंग थे। महावीर एवं बुद्ध दोनों ने किसके शासनकाल में उपदेश दिया था? तो बिंबिसार के शासनकाल में। सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाता है। हिंदू विधि पर एक पुस्तक मिता मिताक्षरा किसने लिखी? तो ये विज्ञानेश्वर जी ने लिखी थी। बंगाल का प्राचीन नाम क्या था? तो गौड़ बंगाल का प्राचीन नाम था। एस्टी एस्टिगमेटिज्म एक बीमारी है तो एस्टिगमेटिज्म बीमारी है आँखों से संबंधित। मेलाकोनाइट किस धातु का अयस्क है? तो ये तांबे का अयस्क है, मेलाकोलाइट। विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव सर्वप्रथम अवलोकित किया गया था तो फैराडे द्वारा। न्यूरॉन किसकी इकाई है? तो तंत्रिका ऊतक की इकाई है। ब्लैक होल सिद्धांत की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो एस चंद्रशेखर जी द्वारा। रेडियोधर्मी तत्व किसका भारत में विशाल भंडार पाया जाता है? तो प्लूटोनियम रेडियोधर्मी तत्व है जिसका भारत में विशाल भंडार पाया जाता है। हमारे भोजन में संरक्षात्मक खाद्य पदार्थ क्या है? तो विटामिन एवं खनिज। मानव आंख के रेटिना पर बना प्रतिबिंब कैसा होता है? तो वास्तविक एवं उल्टा होता है। मिट्टी में खारापन एवं क्षारिता की समस्या का समाधान क्या है? तो वृक्षारोपण। प्राकृतिक मोम और लाख किस रूप में प्राप्त किए जाते हैं? तो कीटों के स्राव से। चीन की करेंसी या मुद्रा क्या कहलाती है? तो युआन कहलाती है। अहमदाबाद हवाई अड्डे का नामांकन किस प्रसिद्ध राष्ट्रीय नेता के नाम पर किया गया है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम पर। Making of the Mahatma film के निर्देशक कौन है? तो श्याम बेनेगल। हर वर्ष एक दिसंबर को किस रूप में मनाया जाता है? तो विश्व एड्स दिवस के रूप में। ओपन स्काई पॉलिसी से क्या आशा है? तो निजी और सार्वजनिक विमान सेवा दोनों का कार्या कार्यान्वयन। यदि आप थियारस का उल्लेख कर रहे हैं तो आपका आशय क्या होगा? तो शब्द ज्ञान से संबंधित पुस्तक। स्वराज पार्टी स्थापित करने वाले नेता थे तो चित्तरंजन दास और मोतीलाल नेहरू जी। दिल्ली के प्रथम सुल्तान जिन्होंने दक्षिण भारत को पराजित करने का प्रयास किया वह कौन थे? तो अलाउद्दीन खिलजी। संत कबीर के गुरु कौन थे? तो रामानंद थे। महाबलीपुरम जो एक मुख्य नगर है वह कला की किन व्यक्तियों की रुचि को दर्शाता है? तो पल्लवों की रुचि को दर्शाता है। सुप्रसिद्ध संगीतज्ञ जो है तानसेन एवं बैजू बावरा किसके शासनकाल में सुविख्यात थे? तो ये अकबर के शासनकाल में सुविख्यात थे। भगवान महावीर की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो पावापुरी में हुई थी। डेक्कन पठार में, डेक्कन पठार के उत्तर पूर्व में कौन सा पठार है? तो छोटा नागपुर का पठार है।
चीनी का प्रमुख उत्पादक देश कौन है? तो भारत चीनी का प्रमुख उत्पादक देश है, लेकिन दूसरे नंबर पर है। पहले नंबर पर आपका ब्राजील है, याद रखना। बोस्निया हर्जेगोविना किसके भाग थे? तो ये जो युगोस्ला युगोस्लाविया के भाग थे। रानीगंज कोयला खान कहाँ स्थित है? तो पश्चिम बंगाल में स्थित है। सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा कब आता है? तो सूर्य ग्रहण के समय। किस भाषा का ज़्यादा प्रयोग बौद्धवाद के प्रचार के लिए किया गया था? तो पाली भाषा। और ये हो गए आपके तीन क्वेश्चन एक्स्ट्रा। 300 तक पढ़ने थे 303 तक पढ़ लिया। चलिए, अगले वीडियो में 301 से लेकर 400 तक के क्वेश्चन पढ़ेंगे। दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, आपको यही ऐसे ही सुपरफास्ट क्वेश्चन पढ़ने हैं तो। और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा पार्ट चार। मिलते हैं आपसे पार्ट चार में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। कमेंट बॉक्स में ज़रूर यदि आपको पार्ट चार चाहिए तो ज़रूर लिखना। बहुत बहुत धन्यवाद।